जय हिंद दोस्तों, वंदे मातरम। कैसा लगेगा आपको ये जानकर जब मैं आपको बताऊंगा कि क्रिकेट के इतिहास, जो कि 134 साल पुराना है, उसमें करीब ये सातवीं आठवीं बार होने जा रहा है कि एक किसी टेस्ट मैच में कोई बॉल फेंकी ही नहीं जाएगी। दरअसल भारत में हो रहा अफगानिस्तान और न्यूजीलैंड के बीच का जो एकमात्र टेस्ट मैच है वो लिटरली इस समय काफ़ी ज़्यादा क्रिटिसिज्म के बीच में है। अब इसमें आप मौसम की मार कह लीजिए, बीसीसीआई की बदइंतज़ामी कह लीजिए, या फिर जो मैदान के क्यूरेटर्स हैं, जो ऑफिशियल्स हैं, उनका गैर जिम्मेदाराना व्यवहार कह लीजिए, कुछ भी कह लीजिए, बट इन सब चीज़ों ने मिलकर कहीं ना कहीं इस समय भारतीय क्रिकेट को एक ऐसी जगह पर खड़ा कर दिया है जहां पर कि भारतीय क्रिकेटर्स से सवाल किए जा रहे हैं, क्रिकेट ऑफिशियल से सवाल किए जा रहे हैं। दरअसल आईसीसी किसी stadium में इंटरनेशनल मैचेस की मेज़बानी कैसे रोक देती है, कैसे किसी stadium पर बैन लग सकता है, Greater Noida के शहीद विजय सिंह पथिक खेल परिसर में Afghanistan-New Zealand match में अब तक क्या हुआ, इस stadium का अब आने वाले दिनों में इंटरनेशनल लेवल पर भविष्य क्या होगा, इन्हीं सब चीज़ों के बारे में आज के इस वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं। दरअसल अफगानिस्तान और न्यूजीलैंड के बीच में एकमात्र टेस्ट मैच का तीसरा दिन भी बारिश के कारण रद्द हो चुका है और चौथे दिन भी माना जा रहा है कि ज़्यादा खेल हो नहीं पाएगा। तो ऐसे में सबसे बड़ा सवाल तो यही उठता है कि यार आखिर क्या चल रहा है यहाँ पर, भाई बारिश के कारण हो रहा है, मैदान के कारण हो रहा है, क्या दिक्कतें हैं? दरअसल Greater Noida के शहीद विजय सिंह पथिक खेल परिसर में मौजूद stadium में खेल के पहले दो दिन गीले आउटफील्ड के कारण एक भी बॉल बिना फेंके हुए रद्द हो गए थे, जिससे वेन्यू की तैयारियों पर बहुत ही गंभीर सवाल उठ खड़े हुए थे। मौसम को देखते हुए मैच के अधिकारियों ने बुधवार को किसी भी तरह के खेल की संभावना को पूरी तरीके से खारिज कर दिया था और अफगानिस्तान का तो एक प्लेयर इंजर्ड भी हो चुका है। वैसे अगर मैं आपको बताऊं तो भारत में अब तक तीन बार ऐसा हो चुका है जब पहले तीन दिनों में एक भी बॉल नहीं फेंकी गई हो। दिल्ली में 1986 में हुआ था, चेन्नई में 2005 में और Greater Noida में अब फिलहाल 2024 में हुआ है। बहरहाल अफगानिस्तान और न्यूजीलैंड के बीच लगातार टेस्ट मैच शुरू नहीं होने के बाद Greater Noida के शहीद विजय सिंह पथिक खेल परिसर के stadium का जो फ्यूचर है उसका फैसला काफी हद तक मैच रेफरी जवागल श्रीनाथ की रिपोर्ट पर डिपेंड करेगा। stadium में इस तरह की खामियों का ठीकरा अक्सर भारतीय क्रिकेट बोर्ड बीसीसीआई पर फोड़ा जाता है, लेकिन इस बार गड़बड़ी की पूरी जिम्मेदारी मेजबान अफगानिस्तान क्रिकेट बोर्ड की है। कैसे, जरा वो जान लेते हैं। दरअसल बीसीसीआई ने अफगानिस्तान क्रिकेट बोर्ड को ऑप्शन के तौर पर बेंगलुरु के चिन्नास्वामी stadium, कानपुर के ग्रीन पार्क stadium की भी पेशकश करी थी, लेकिन अफगानिस्तान क्रिकेट बोर्ड ने अपने खिलाड़ियों के इस वेन्यू से अवेयर मतलब परिचित होने के कारण और खर्चा कम करने जैसे मुद्दों को तरजीह देते हुए इसी जगह को चुना था। मतलब बेंगलुरु का चिन्नास्वामी stadium हो या ग्रीन पार्क stadium हो कानपुर का, मतलब ये वर्ल्ड क्लास स्टेडियम्स हैं और इनको छोड़कर आप एक ऐसे stadium को जाकर चुन रहे हो जिस stadium में पहले फिक्सिंग को लेकर बातें हो चुकी हैं। तो जाहिर सी बात है यार, इसको लेकर सवाल तो अफगानिस्तान क्रिकेट से ही उठेंगे। अफगानिस्तान क्रिकेट बोर्ड ने दिल्ली और काबुल से Greater Noida की निकटता के कारण बतौर वेन्यू इस मैदान को सिलेक्ट किया था। इस टेस्ट मैच में बीसीसीआई की ओर से कोई भूमिका नहीं है। ये वेन्यू पूरी तरीके से अफगानिस्तान क्रिकेट बोर्ड की पसंद थी।
इस मैदान पर अफगानिस्तान क्रिकेट टीम पहले आयरलैंड से भी मैच खेल चुकी है। तो ऐसे में Greater Noida प्राधिकरण को उन्हें इंटरनेशनल लेवल की सुविधाएँ मुहैया करानी चाहिए थी। सोर्सेज की माने तो बीसीसीआई ने 2019 जो विजय हजारे ट्रॉफी हुई थी, उसके बाद से यहाँ आपने किसी भी घरेलू मुकाबले की मेजबानी नहीं करी है। यहाँ तक कि जो छोटे लेवल की कॉम्पिटिशन्स होते हैं ना, उनको देखते हुए पास या दूर के भविष्य में किसी भी मैच की मेजबानी की पॉसिबिलिटी और फिलहाल अब ना के बराबर हो चुकी है। इंटरनेशनल क्रिकेट काउंसिल आईसीसी किसी भी इंटरनेशनल जगह के लिए, मैच की जगह के लिए कुछ मानक प्रोटोकॉल का पालन करवाती है, जहां पर मैच रेफरी की रिपोर्ट आगे की कार्रवाई पर फैसला करती है। अब तक इस टेस्ट मैच में एक भी बॉल फेंकी नहीं गई है। रेफरी श्रीनाथ को मैदान की गीली आउटफील्ड का आकलन करना पड़ेगा, जहां जल निकासी मतलब जो वाटर ड्रेनेज सिस्टम होता है उसको दूसरे इंटरनेशनल जगह के तौर पर नहीं बनाया गया है। आउटफील्ड बारिश से बचाने के लिए पर्याप्त कवर के साथ मैदान में पानी सोखने के लिए सुपर सॉपर को का भी stadium में पूरी तरीके से अभाव दिखा है। पर्याप्त रूप से प्रशिक्षित ग्राउंड स्टाफ की भी कमी यहाँ पर दिखी है। तो ऑब्वियस सी बात है, इस ग्राउंड की जो प्रॉब्लम्स हैं वो और भी ज़्यादा बढ़ चुकी हैं। नवंबर 2023 में लागू हुई आईसीसी पिच और आउटफील्ड मॉनिटरिंग प्रक्रिया के दौरान हर एक मैच के बाद में मैच रेफरी, जो कि इस मामले में जवागल श्रीनाथ हैं, वो पिच और आउटफील्ड रिपोर्ट से जुड़े फॉर्म को आईसीसी के सीनियर क्रिकेट संचालक और प्रबंधक को भेजता है। पिच और आउटफील्ड रिपोर्ट फॉर्म में मैच रेफरी के साथ अंपायर्स और दोनों टीमों के कैप्टन्स के कमेंट भी शामिल होते हैं। ऐसे में अब ये देखना दिलचस्प होगा कि न्यूजीलैंड के कप्तान टिम साउदी ने इस पर क्या प्रतिक्रिया देने की सोची है। इस रिपोर्ट के मिलने के चौदह दिन के अंदर आईसीसी सीनियर क्रिकेट संचालक के प्रबंधक इसे मेजबान बोर्ड को भेजकर stadium पर लगाए गए डीमेरिट पॉइंट्स की इंफॉर्मेशन देते हैं। आईसीसी के अनुच्छेद के अनुसार मैच रेफरी के पास अगर पिच या फिर आउटफील्ड को डिससेटिस्फैक्टरी बताने या इसको अनफिट की रेटिंग देने के कारण अगर हैं तो मेजबान स्थल पर पिचों की रेटिंग के दिशा निर्देश के मुताबिक डीमेरिट पॉइंट्स दिए जाते हैं। ये डीमेरिट पॉइंट्स पाँच साल तक प्रभावी रहते हैं। तो ऐसे में इस मैच का भविष्य कहीं ना कहीं stadium का भविष्य भी तय करेगा। दरअसल गीले आउटफील्ड के कारण पूरा दिन धुल जाने के बाद ग्राउंड स्टाफ ने मिडॉन के पास दो से तीन फीट की खुदाई करी है। उन्होंने जो इंपैक्टेड एरिया है उस पर सूखी मिट्टी और नकली घास लगाने की कोशिश करी, लेकिन ये तैयार नहीं हो पाया। हद तो तब रही जब पूरा पूरा आउटफील्ड इंटरनेशनल क्रिकेट के लिए उपयुक्त था ही नहीं, क्योंकि ये पूरी तरीके से कीचड़ से भरा हुआ था। मतलब जो मीडिया में रिपोर्ट सामने आई है उसके मुताबिक ग्राउंड स्टाफ में 20 से 25 सदस्य थे और 15 आउटसोर्स थे। मैदान में पांच सुपर सॉपर हैं, जिनमें से दो ऑटोमेटिक और तीन मैनुअल थे। यहां तक कि कवर और पंखा भी टेंट हाउस से किराए पर लेकर मंगाया गया था। मैदान कर्मियों ने मैदान को सुखाने के लिए टेबल फैन तक का इस्तेमाल किया, जो कि काफी ज्यादा हास्यास्पद लगा।
मॉडर्न सुविधाओं की कमी मैदान के बाहर तक फैली हुई साफ तौर पर दिखी, जिससे पिच के बाहर के संचालन पर असर पड़ा। पीने के पानी की कमी, बिजली की आपूर्ति और महिला शौचालय तक की यहाँ पर कमी साफ तौर पर देखने के लिए मिली। हालांकि ये टेस्ट वर्ल्ड टेस्ट चैंपियनशिप का हिस्सा नहीं है, लेकिन ये आईसीसी से संबंध रखता है। Greater Noida औद्योगिकी विकास प्राधिकरण द्वारा चलाए जा रहे stadium ने 2016 में गुलाबी गेंद के दिलीप ट्रॉफी मैच की मेजबानी करी थी। हालांकि कॉर्पोरेट मैचेस के दौरान फिक्सिंग के कारण सितंबर 2017 में बीसीसीआई ने इसे प्रतिबंधित कर दिया था। तब से यहाँ पर बीसीसीआई से रिलेटेड कोई भी मैच नहीं खेला गया है। stadium पहले अफगानिस्तान के लिए घरेलू मैदान के रूप में भी काम कर चुका है। हालांकि ये stadium यूपी क्रिकेट संघ के अंतर्गत नहीं आता है, बट देखिए जो भी हो, सवाल तो बीसीसीआई के ऊपर खड़े हो ही रहे हैं। अब आप कमेंट करके मुझे बताइए कि आपका इस बारे में क्या कुछ कहना है। मेरे इस वीडियो फिलहाल इतना ही। जय हिंद, जय भारत।